हेलो गाईज वेलकम बैक टू माई चानल व्यूस क्रेटिविटी तो आज हमारा टाप्पिक है मैक्रियम का और एक डिजाइन का कीरिंग बहुत ही असान दरीके से मैं एक कीरिंग रेडी करूंगी दो कलर कम्बिनेशन का यह बहुत ही प्रीटी लग रहा है आप लोग खुद देख सकते हो बहुत ही यूनिक डिजाइन है असान है तो यह वीडियो शुरू करने से पहले मेरी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब के पास में बेल वाली आइकन को भी दवाना मत भूले तक मेरा हर वीडियो के नोटिफिकेशन पहुचा आप तक सब से पहले थैंक्यू सो मच फिर चलिए शुरू करते हम हमारी की रिंग बनाना यह देखिए मैं मैंकरम का की रिंग पहले भी बहुत सारे बहुत सार नहीं दो तीन शायद आप लोग उसे शेयर कर चुकी हूं तो यह और एक की रिंग का वीडियो है तो उस सब वीडियो का ल सकते हो कोई भी कलर ले सकते हो और यहाँ पर में एक बेल लिया है ब्लू कलर की और लाइटर और यहाँ पर देखिए एक की रिंग एक बजार में अबले वेले और सीजर और एक में पिन ले लूँगी यह पीन मतलब ऐसे जैसे कि हमारी की रिंग बनाने में कोई दिक्कत न लेना है कॉट को ऐसे डावल फोल करके मतलब अंदर से की रिंग के अंदर से असे निकालना है फिर और एक कॉट लेना है ग्रीन कलर का सारे कॉट हब मिटर का है और इसके बाद यहाँ पर मैं स्कॉयर नॉट लगाऊंगे यह देखिए एक लगा लिया दूसरी तरफ से और ए एक ऐसे यह देखिए यहाँ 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 नौट हो गया है मेरा है इसके बात मैं साइड में यहाँ पर और्रेंज कलर का कट अटाच करूँगी यह भी 1.2 मिटर के आसपास से या फिर 2.2 साइड में मुझे ऐसे ही मुझे आटाच करना है यह से झाले के मैं मैं माइक्रम बेसिक का एक वीडियो आप लोगों को शियर कर चुकी हूँ आप प्लीज उससे देखिए ताक आप लोगों को पता चले कि मैं कैसे नौड लगा रही हूँ अगर आप लोगों को यहाप दिक्कत हो रहा है तो यहाप देखिए मैंने एक नौड लगा लिया है दूसरे तरब इस दोर कॉट को और इसको ऐसे यू करना है फिर इसको इसके अंदर से ऐसे निकालना है टाइट करके एक साइट से निकालना हो जाए तो दूसरी साइट से और एक बार निकालना है यह देखिए निकाल लिया मैंने और यहापे कॉट एटाच हो गया आप बीच में में चार घीन कलर का कॉड मिल रा है इसमें मैं ऐसे नॉट लगा दूंगी स्कोयर नॉट जो है ओ स्कोयर नॉट लगाउं। यह देखिए अबGodest में जो ऊरेंज कलर का दो दो इधर दो जो इधर दो बच रहा है तो इसमें मैं फिर से उरेंज कोट को एटाज करूंगे ऐसे पहले वाले जैसे किया है वैसे सेम दो साइटी करना है दो साइट पर करने की बाद यहां पर देखिए फिर से नीचे चारचर आण कोट मिल रहा है साइट में दो को छोड के वहाँ पर मैं स्कोया नॉट लगा लोगी यहां पर्णौत्ड लगा लिएं साइट में भी स्कॉइन नौट लगा लोंगी तो फिर क्या हुआ पहले एक नौट हुआ फिर दो नौट हुआ फिर यहां पर नीचे और एक ही नौट होगा और उसके नीचे और एक बस लास्ट नौट होगा तो यहां पर देखें नीचे चार कॉट हमें मिल रहा है तो यह वाला कॉट मैं स्कॉर्ण नोट लगाऊंगी इसको ऐसे यह देखिए यह कॉट यह पर छोटा पर रहा है तो यह पर मैं कॉट अटच करूंगी कॉट अटच करना मैंने बहुत सरे वीडियो में दिखाई है इसमें भी दिखा रही हूं देखिए दो कॉट को ऐसे लिया लाइटर जलाऊंगी जलानी के बाद ऐसे इसको चिपका दूँगी बस हो गया कॉट अटच अब इसमें भी हमें स्कॉर्ण नोट लगा लेना है बहुत ही आसान बहुत ही सिंपिल तरीके से कि देखिए स्कॉर्ण लगाना होते ही अब हमें क्या करना है साइट का जित्ता भी कॉट है उसको कट करना है कि देखिए कट कर डियों में साइट के सारे कॉट को नीचे का दो को छोर गए साइट के सारे कॉट को कट करना है पहले तो छोटा-छोटा करके उसके बाद नीच से gap थोरी से नीचे से cut करेंगे यह देखिए थोरी से नीचे से cut करने के बाद यहापे मैं ring डाल दूँगी दो card लिया है green color का उसमें से 1 मैं sorry bell लगा लूँगी यह देखिए यहापे मैं bell लगारी हूँ बेल लगाना होते ही, यहाँ पर मैं लाइटर की मदद से दो कॉट को फिर से अटाच कर दूँगी यह देखिए, अटाच कर दिया, यहाँ पर हमारा बेल चिपकाना है, वह हो चुका है, अच्छी से, और यहाँ पर ध्यान से कीजिए, नहीं तो हाथ में लग जाएगा, अब साइट के सारे कोट को स्टीच करना है, आच्छी से लाइटर से चला के स्टीच कर देना है, अच्छी से लाइटर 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 से से लिए सीजर का मदद ले रही हूँ आप लोग भी एही कीजिए नहीं तो और कुछ लोहे का चीज से कीजिए हाथ से बिल्कुल मत कीजिए नहीं तो देखना हाथ जल जाएगा पुरा यह पर और थोड़ा कट करके मैं ऐसे जला दूंगी तो देखिए मेरे चैनल पर हर तरी आप लोग उससे अँसे पर्हेभल कीजिए और प्लीज लाइक कीजिए अगर आप लोगों को पर संदधा से तूझ साथ सिम्पल सा की रिंग है इसको बनाने में बुझ्छ हाइस समय स्लीप पांच मिनट लगा है सची में फमनानाई में कर वद फिरतु स्लम इंपे पहुत अब देखिए आप इसे जरूर ट्राइ कीजिए और अगर प्रसंद आया मेरे ये कीरिंग का वीडियो तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए सब्सक्राइब के पास में बेल वाली आइकन को भी दवाना मत भूले तकि मेरे हर वीडियो के नोटिफिकेशन बहुंच है आप तक थैंक यू सो मच आप मुझे सपोर्ट कर रहे हो आप लोग मेरे वीडियो देखने के लिए थैंक यू तो मैं फीड मिलते हूँ और बहतरीन वीडियो के साथ देखते आगे वाले वीडियो की चीजिज का आता है तो इसलिए आप लोग सब्सक्राइब कीजिए तकि मेरे सा प्टाइब को